नमस्कार दोस्तों, मैं हूं Dr. Arvind Namdeo. मैं Shivalaya Hospital कोलार Bhopal में पेट एवं लिवर रोग विशेषज्ञ के रूप में कार्यरत हूं। और ये वीडियोस हमारे जो हैं वो बेसिकली अवेयरनेस प्रोग्राम के तहत हम बना रहे हैं। मेरा पिछला वीडियो था सोनोग्राफी और एंडोस्कोपी को लेके कि कब की जाए। उसके बाद कई लोगों ने पूछा कि एक कैप्सूल एंडोस्कोपी भी सर होती है तो वो कब करते हैं। बहुत अच्छा सवाल था, इसलिए मुझे लगा कि मैं अगले वीडियो में इसको एड्रेस करूं। बेसिकली देखिए, जो एंडोस्कोपी, अगर एंडोस्कोपी सोनोग्राफी में कोई कंफ्यूजन है तो प्लीज़ पिछला वीडियो आप लोग देख लीजिएगा। तो बेसिकली जो एंडोस्कोप का मतलब ही होता है कि अंदर स्कोपी यानी देखना। तो हमको सिर्फ थोड़ी सी एक चीज़ समझनी है कि जो हमारी आंतें हैं वो जब मुंह से शुरू होती हैं तो पहले हम जब खाना गुटकते हैं तो एक फूड पाइप होता है, उसमें से खाना जो है स्टमक में जाता है। फिर स्टमक के बाद खाना पार्शियली डाइजेस्ट होकर स्मॉल इंटेस्टाइन होती है, छोटी आंतें जो पूरे पेट में घूम रही होती हैं। तो उसके बाद फिर बड़ी आंत होती है जहां रेजिडुअल वेस्ट जो है वो इकट्ठा होता है और वो अल्टीमेटली डाइजेस्ट होकर बाहर निकलता है। समझना ये है कि ये जो मुंह से लेके जो ओरल से जो एनल एरिया तक जो ये जो ट्रैक्ट है, जिसको हम गैस्ट्रोइंटेस्टाइनल ट्रैक्ट बोलते हैं, ये पूरा का पूरा लगभग 10 से 12 मीटर लंबा होता है। आई होप आप मीटर समझते होंगे कितना लंबा होता है। तो ये बहुत लंबा ट्रैक है। तो अगर इसमें कहीं बीमारी है तो जब हम ऊपर से देखते हैं तो एंडोस्कोपी एक फाइबर नुमा चीज़ होती है, एक पाइप नुमा चीज़ होती है पतली सी, जिससे हम एंडोस्कोपी करते हैं। उसकी एक रेंज है, उसको हम उतना ही बना सकते हैं क्योंकि अंदर जाके वो लूप में फिर वो अपने आप ही नॉट बन जाएगी, उसके आगे आप नहीं जा सकते। तो बेसिकली आप मान के चलें कि डेढ़ से मतलब एक से डेढ़ मीटर लंबे ऊपर एंडोस्कोप होते हैं। इसके बाद जैसे कोलोनोस्कोप यानी नीचे से जब देखा जाता है तो इसकी लेंथ जो कोलोन की है वो तीन साढ़े तीन मीटर होती है। जब हम उसको स्लीव करके यानी ऊपर चढ़ा चढ़ा के छोटा करके भी देखते हैं तो हम ज़्यादा से ज़्यादा तीन से चार मीटर तक निचले रास्ते से भी आंतों को देख सकते हैं। इसको हम कोलोनोस्कोपी बोलते हैं। तो समझना यह है कि ऊपर से हम लगभग तीन मीटर और नीचे से लगभग तीन से चार मीटर, यानी ये सात मीटर का रास्ता तो हम फ्लेक्सिबल एंडोस्कोप यानी जो पाइप नुमा स्कोप्स होते हैं उससे देख सकते हैं। अब इसके बीच का क्या करें, जो तो बीच की जो छोटी आंत है जिसे हम स्मॉल इंटेस्टाइन बोलते हैं, जो अपने आप में छः मीटर तक लंबी हो सकती हैं, पाँच से छः मीटर एक फुल्ली वयस्क आदमी में हो सकती हैं। तो इसमें कैसे देखा जाए, यदि जब हमें ऐसा लगता है कि कोई बीमारी छोटी आंत में हो सकती है, तो अगर वहाँ जैसे फॉर एग्जांपल सीवियर एनीमिया, खून की कमी जब होती है और कहीं आंतों में थोड़ा खून रिस रहा होता है जो पकड़ में नहीं आ रहा, मान लीजिए एंडोस्कोपी नॉर्मल है, कोलोनोस्कोपी नॉर्मल आ गई है, लेकिन हमें खून कहीं ना कहीं स्टूल में आ रहा है, तो अब ज़रूरी है कि हम छोटी आंत की जांच करें।
तो इस छोटी आंत को कैसे देखा जाए, ये बीच का पाँच से छः मीटर का रास्ता कैसा देखा जाए, तो इसके लिए एक बड़ी अच्छी टेक्नोलॉजी डेवलप की है जो इसराइल से आई है हिंदुस्तान में भी और पूरे दुनिया में। तो इसमें एक कैप्सूल नुमा एक कैप्सूल के अंदर मतलब बेसिकली एक बैटरी उसको चलाने, मतलब एक कैमरा होता है जिसको चलाने के लिए बैटरी होती है और उसमें एक ट्रांसमीटर होता है। तो समझना है कि ये कैप्सूल जो होता है इसमें एक ट्रांसमीटर है, कैमरा है और बैटरी है अपने आप में, तो ये चलती रहती है और ये हर सेकेंड चार से छः फ़ोटो लेती है, इवन ज़्यादा भी ले सकती है, but this is more than enough. हम सब जानते हैं कि हम अगर स्टिल फोटो देख रहे हैं और उसको एक सेकंड में सोलह पिक्चर, जैसे मूवीज़ हम देखते थे पुराने में रील्स आती थी तो वो रील को रोटेट करते थे तो एक बार में अगर सोलह फिल्म्स निकल जाएं तो हमारे लिए वो रियल टाइम वीडियो बन जाता था। ऐसे ही सोच के इंटेस्टाइन के अंदर जो है हर सेकेंड ये कैमरा चार फोटो लेता है, स्टिल्स, वीडियो तो नहीं लेता, अदरवाइज बैटरी बैकअप बहुत ज़्यादा चाहिए होगा, तो स्टिल्स लेता जाता है एंड उसको हम अंदर से ये कैप्सूल लेने के बाद ट्रांसमीटर जो होता है उसके ऊपर हम पेट में जो है यहाँ पे एक रिकॉर्डर लगा देते हैं। ये रिकॉर्डर जो है ये सारी फ़ोटो को रिकॉर्ड करता है। जैसे ब्लूटूथ है ना, ब्लूटूथ से फ़ोटो हम एक से दूसरे उसमें भेज सकते हैं, ऐसे ही यहाँ से ट्रांसमीटर जो है रिकॉर्डर में सारी फ़ोटो भेजता जाता है। और ये रिकॉर्डर फिर बाद में जो है हम कंप्यूटर में उसको पूरा डाउनलोड करते हैं, उसके पूरी फ़ोटोज़ को फिर हम एनालाइज करते हैं। ये मान के चलें कि एक इंटेस्टाइन में जब 10 से 12 घंटे तक ये कैप्सूल आगे बढ़ता है, मतलब इसका प्रोसेस ये होता है कि पहले आंतों की सफाई की जाती है, इस कैप्सूल को पेशेंट को बोला जाता है कि वो पानी के साथ जैसे हम दवाई और दूसरे कैप्सूल खाते हैं वैसे ही ये खा ले। खाने के बाद जो है कैप्सूल जैसे आम जैसे खाना आगे बढ़ता है वैसे ही आंतों में यह धीरे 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 आगे बढ़ता रहता है और ये जब आगे बढ़ता है तो हर सेकेंड फ़ोटो लेता रहता है, ये फ़ोटो रिकॉर्ड होती रहती हैं। और आपकी जो छोटी आंत है इसमें जनरली चार से छः घंटे में खाना जो है ऊपर से लेके पूरा बड़ी आंत तक चला जाता है। तो हम ये मान के चलते हैं कि चार से छः घंटे में जो आपका कैप्सूल है वो अपना काम कर लेगा। तो एक तो हुआ ये प्रोसेस कि कैप्सूल को लेना और उसकी पूरी फ़ोटो रिकॉर्ड होना और फिर रिकॉर्डर में फ़ोटो आना। अब ये जो कैप्सूल है ये बाद में ये सिंगल यूज़ होता है, यूज़ होके थ्रू आउट हो जाता है, फीकल मैटर में जाके ये वेस्ट हो जाता है, इसलिए थोड़ा कॉस्टली भी होता है। मतलब ये टेस्ट कैप्सूल एंडोस्कोपी एक महंगा टेस्ट है, एवरेज मान के चलें कि ये पैंतीस से चालीस हज़ार रुपये का इसमें खर्चा आ जाता है। दूसरी चीज़, अब ये जो रिकॉर्डर है जिस हाँ जिसमें सारी फ़ोटो रिकॉर्ड हो गई हैं आपकी, इनको फिर हम सॉफ्टवेयर में लेते हैं और ये सारी फ़ोटोज़ को फिर हम एनालाइज करते हैं। तो बेसिकली एक कैप्सूल एंडोस्कोपी में लगभग साठ से सत्तर हज़ार फ़ोटो ली जाती है। That becomes as good as a video, जिसको एनालाइज करने में एक से डेढ़ घंटे लग सकते हैं।
इसलिए कैप्सूल एंडोस्कोपी बहुत इन्फॉर्मेटिव है। अगर स्मॉल बॉवेल आंतों में, अगर हम छोटी आंत में बीमारी कुछ सस्पेक्ट कर रहे हैं जो दूसरे टेस्ट से नहीं पकड़ में आ रहा है, तो उस समय हम कैप्सूल एंडोस्कोपी पेशेंट को एडवाइस करते हैं। It's a costly test but it gives a very good road map. बहुत अच्छा हमें बीमारी के बारे में बताता है और अकॉर्डिंगली हम फिर ट्रीटमेंट कर सकते हैं। आई होप ये वीडियो आपको बहुत कुछ इसके बारे में बताएंगे। It's a very interesting technology और अब इससे और ज़्यादा एडवांसमेंट्स हो रहे हैं। कैप्सूल के साथ कुछ रोबोटिक्स चीज़ें जोड़ी जा रही हैं कि अंदर जाके हम उसको ट्रीट भी कर सकें कैप्सूल के स्वेलो को साथ में, बट ये अभी आने में टाइम लगेगा। यदि ये वीडियो आपको इन्फॉर्मेटिव लगता है, आप इसको एंजॉय कर रहे हैं, तो प्लीज़ आप इसको शेयर करें, लाइक करें और इसके बाद भी अगर कुछ पूछना चाहते हो तो आप कमेंट बॉक्स में पूछ सकते हैं। नमस्कार।